कभी कभी हमारे पास एक क्लास होती है, जैसे कि एग्जांपल देता हूँ आपको, हमारे पास एक एम्प्लॉई क्लास है और वो क्लास एम्प्लॉई को डिफाइन करती है कि उसकी एम्प्लॉई आईडी क्या है, उसका जो मेन रोल है वो क्या है, कंपनी का नाम क्या है। अब मान लो कि इसी क्लास को यूज करके मैं एक नई क्लास बनाना चाहता हूँ प्रोग्रामर, या फिर इसी क्लास को यूज करके मैं एक और क्लास बनाना चाहता हूँ मैनेजर। मैनेजर क्लास के अंदर एम्प्लॉई क्लास के जो बेसिक मेथड्स एंड प्रॉपर्टीज हैं वो तो रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन उसके साथ में कुछ और चीजें ऐड करना चाहता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं प्रोग्रामर में ऐड कर दूंगा कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी वो इंसान यूज करता है, इस तरह की इंफॉर्मेशन। तो कैसे मैं अपनी एग्जिस्टिंग क्लास को, जो कि मैंने बहुत मेहनत से बनाई है एम्प्लॉय नाम की क्लास, इसको यूज करके मैं एक्सटेंड कर सकता हूं और एक नई क्लास बना सकता हूं प्रोग्रामर या फिर मैनेजर। आज के इस वीडियो में आप लोग को ये बात बताऊंगा। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's see all of this in code. आज मैं जो कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूँ ना, वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का एक बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है और आपको वो कॉन्सेप्ट ज़रूर पता होना चाहिए, और वो है इनहेरिटेंस का कॉन्सेप्ट। अगर आप लोग एक सक्सेसफुल Python डेवलपर बनना चाहते हो तो ये कॉन्सेप्ट आपको ज़रूर से आना चाहिए। तो चलो यार, बिना किसी देरी के स्टार्ट करता हूँ मैं इस कॉन्सेप्ट को। मान लो मैंने यहाँ पर क्लास लिखा और मैंने कहा कि मैं एक एम्प्लॉई नाम की क्लास बनाना चाहता हूँ, ठीक है। मैंने मेहनत करी, मैंने कहा भाई मुझे एम्प्लॉई का नाम चाहिए, ठीक है। मैंने यहाँ पर कहा एम्प्लॉई का मुझे नाम चाहिए और नेम चाहिए मुझे, और उसकी एक आईडी जनरेट करके मुझे दो, और भी उसके बारे में बहुत सारी डिटेल्स हो सकती हैं, लेकिन मैं यहाँ पर चीज़ों को सिंपल रखते हुए मैं कहूँगा self dot name is equal to name set कर दो और self dot I D is equal to I D set कर दो, ठीक है। मैंने कुछ यूटिलिटी मेथड्स बनाए, जैसे कि शो डिटेल्स नाम से एक मैंने मेथड बनाया और उसके अंदर मैं मान लो एम्प्लॉय की डिटेल्स को शो करना चाहता था, तो मैंने सिंपली यहाँ पर प्रिंट करके एक एफ स्ट्रिंग लगाई और मैंने कह दिया कि the name of employee, और यहाँ पर मान लो मैं उसकी आईडी डाल दूंगा सेल्फ डॉट आईडी करके, और मैं इज करके यहाँ पर क्या लिखूंगा सेल्फ डॉट नेम, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, मैं एक नया एम्प्लॉय बना सकता हूँ। मान लो उस एम्प्लॉय का नाम क्या है, मान लो उस एम्प्लॉय का नाम है आ, रोहन दास, ठीक है, ये उस एम्प्लॉय का नाम है मान लो। और अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये रोहन दास उसका नाम है और उसको आईडी दे रहा हूँ 420, ठीक है। यही आईडी जनरेट हुई है ऑटोमेटिकली, मैंने जनरेट करी थी एक सिस्टम का इस्तेमाल करके, ये जनरेट हुई है, सॉरी रोहन दास। अब इसको मैं रन करूँगा तो क्या होगा कि कुछ नहीं होगा, क्या होगा, ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा, लेकिन अगर मैं यहाँ पर शो डिटेल्स इस पर रन करूँगा तब डेफिनेटली काफ़ी कुछ होगा। तो मैं इसको अगर रन करूँगा तो इसकी डिटेल्स जो है मुझे शो हो जाएंगी कि the name of employee 420 is Rohan Das. इसको यार थोड़ा ठीक कर देता हूँ मैं, ये कैसी आईडी जनरेट कर रहा है हमारा सिस्टम, 400 कर देता हूँ इसको, 400, ठीक है। तो यहाँ पर देखो the name of employee 400 is Rohan Das. इस तरह के क्या मैं 50-60 एम्प्लॉइज़ बना सकता हूँ? तो अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर 50-60 एम्प्लॉइज़ बना सकता हूँ, उसमें कोई भी डाउट अभी नहीं है, ठीक है, होना भी नहीं चाहिए आप लोग को। E one E two E three E four करके बना सकता हूँ, ठीक है। इनका एक लिस्ट भी बना सकता हूँ।
यहाँ पर मैं इसको ई टू कर देता हूँ, यहाँ पर मैं इसको हैरी कर देता हूँ, फोर्टी वन हंड्रेड कर देता हूँ, उसको रन कर देता हूँ, ठीक है। तो आप लोग देखो यहाँ पर employee dot show details, employee dot show details, ये करने से रोहन दास की और यहाँ पर हैरी की डिटेल्स आ जाएंगी, ठीक है। तो नो सरप्राइजेस देयर। अब मान लो कि ये क्लास बनी पड़ी है, क्या है ये क्लास बनी पड़ी है और ये क्लास यूज़ हुई पड़ी है, क्या पड़ी है, यूज़ भी हुई पड़ी है, बनी पड़ी है, यूज़ भी हुई पड़ी है। अब कोई कहता है आके बीच में कि भाई मुझे इस क्लास को चेंज करवा के प्रोग्रामर करवाना है इसका नाम, तो जो भी लोग इसको यूज़ कर रहे थे वो कहेंगे भाई हमने एम्प्लॉय नाम से इसको पूरा कोड बेस बना दिया, आठ नौ हज़ार लाइंस का, क्या मजाक चल रहा है ये। तो आप क्या इसको चेंज करना चाहोगे? आपको लगेगा कि यार चेंज कर लेते हैं इसको, इसी में ऐड कर देते हैं सब चीज़ें, नहीं कर सकते, वो दिक्कत हो जाएगी अगर हमने किया तो। प्रॉब्लम क्या होगी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होगी यार कि अगर मैंने इस क्लास को चेंज कर लिया तो जहाँ जहाँ ये क्लास यूज़ हो रही है ना वहाँ वहाँ पे एरर आना शुरू हो जाएगा, और मैं नहीं चाहूँगा कि एरर आए इस तरह का, ठीक है। क्यों चाहूँगा मैं एरर आए, नहीं चाहूँगा एरर आए। तो यहाँ पर क्लास एम्प्लॉई और इसको अगर मैं रीनेम करूँ क्लास प्रोग्रामर करके तो एक काफ़ी बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो rename is not an option. क्या हमारे पास बेटर ऑप्शन है? हाँ है, और वो है इनहेरिटेंस। तो मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ क्लास प्रोग्रामर, और प्रोग्रामर लिखने के बाद मैं यहाँ पर एम्प्लॉय लिख सकता हूँ। इस बात का मतलब ये है कि मैंने क्या किया, प्रोग्रामर नाम की एक नई क्लास बना दी जिसमें वो सब कुछ है जो कि एम्प्लॉय क्लास में है, और ये सब चीज़ें भी हैं जो कि मैं लिखने वाला हूँ। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखने वाला हूँ डेफ शो लैंग्वेज, और मान लो मैं इसके अंदर लिखता हूँ यहाँ पर सेल्फ, और इसके बाद मैं यहाँ पर प्रिंट करता हूँ the default language is Python. मान लो मैं कुछ इस तरह से लिखता हूँ तो डिफॉल्ट लैंग्वेज is Python. तो क्या मैं एम्प्लॉय पर शो लैंग्वेज चला सकता हूँ? डेफिनेटली नहीं चला सकता। मैं आपको चला के दिखाता हूँ। मैं अगर E two dot show language करूँगा, लैंग्वेज, तो ये नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि एम्प्लॉय पर डिफाइंड नहीं है शो लैंग्वेज। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर एरर आ गया, employee object has no attribute show language. और आता भी क्यों नहीं यार, मैं कंपाइलर होता तो मैं भी थ्रो करता एरर, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कि E two dot show language दिखाने से एरर आया, लेकिन अगर मैं ई टू को यहाँ पर प्रोग्रामर बना दूँ तो क्या होगा? तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब ये प्रोग्राम चल गया क्योंकि मैंने इसको प्रोग्रामर में चेंज कर दिया। तो हम सिर्फ वही मेथड यूज़ कर सकते हैं जो उस क्लास में है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि मैंने प्रोग्रामर को एम्प्लॉय क्लास से बनाया है, जिस तरह से पिताजी का बेटा बेटा होता है उसी तरह से प्रोग्रामर के पिताजी एम्प्लॉय हैं, ठीक है। तो इसने पिता के सारे गुण पाए हैं और अपने भी गुण इसने जो है यहाँ पर इसके पास है। तो शो लैंग्वेज इसके पास अपना मेथड है जो कि इसके पिता को नहीं पता। जैसे कि आजकल के बच्चों को फ़ोन, लैपटॉप ये सब चीज़ें बहुत अच्छी चलानी आती हैं, शायद उनके पापा को उतनी अच्छी नहीं आती हैं, तो उन्होंने अपने पापा से सारी चीज़ें सीखी, लेकिन कुछ चीज़ें खुद से भी सीखी, जैसे कि शो लैंग्वेज प्रोग्रामर के पास है लेकिन इसके पिता एम्प्लॉय के पास नहीं है। तो ये एक तरह से आप ऐसे समझ सकते हो कि एम्प्लॉय के सारे मेथड्स और प्रॉपर्टीज़ तो प्रोग्रामर के पास आ ही गए। उसके साथ साथ हम इसको एक्सटेंड करके इसमें और चीज़ें डाल सकते हैं। अब इनहेरिटेंस बहुत तरह की होती हैं, ठीक है।
जैसे कि single inheritance, multiple inheritance, multi level inheritance, hierarchical inheritance और हाइब्रिड इनहेरिटेंस। ये सब क्या होती हैं ये हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे और मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के साथ दिखाऊंगा, लेकिन अभी के लिए आप बस इसको प्रैक्टिस करो और कुछ क्लासेस बनाओ। क्या हम दोबारा से एक और क्लास बना के प्रोग्रामर से एक नई क्लास बना सकते हैं? ये तो बिल्कुल वही सवाल हो गया कि क्या एक इंसान के बच्चे का बच्चा हो सकता है? ऑब्वियसली हो सकता है यार, क्योंकि एम्प्लॉई से प्रोग्रामर बना तो प्रोग्रामर से भी कुछ ना कुछ बन ही सकता है ना, तो उसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही। अगर अगर आप लोगों ने ये Playlist अभी तक एक्सेस नहीं करी है ना तो यार इसको ज़रूर से एक्सेस कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.